नमस्कार, मैं महागुरु गौरव मित्तल। पुराने वित्तीय वर्ष के बावन सप्ताह निकल गए। हर सप्ताह में आपको डिफरेंट राशि के राशिफल के बारे में बात करता हूँ। काफ़ी सारे लोगों के लिए जो राशिफल है वो एज it is निकल जाता होगा, काफ़ी लोगों का कुछ डिफरेंट आता होगा। कभी आपने ये जानने, ये सोचने के लिए समझा कि ऐसा क्यों होता है कि एक एस्ट्रोलॉजर ने वीकली प्रेडिक्शंस दी, वो सेम थी या कुछ डिफरेंट थी? थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस करते हैं। जब मैं इससे पहले कि मैं नए साल, नए वित्तीय वर्ष के बारे में, पहले वीक के बारे में कुछ बताऊं, डिफरेंट राशि के जातकों के लिए नया वित्तीय वर्ष का पहला सप्ताह कैसा रहेगा। होता क्या है कि जो हम राशिफल की बात करते हैं, ये हम नॉर्मल राशिफल की बात करते हैं जो डिफरेंट स्टार्स की, डिफरेंट पोजीशन की, डिफरेंट राशि पर प्रभाव आते हैं। फिर आता है कि एक इंसान के अपने कर्म, अच्छे या बुरे कर्म, उसके हिसाब से इन राशि का और इन स्टार्स का डिफरेंट राशि पे क्या प्रभाव आता है। तो जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि अगर हम बहुत पॉजिटिव हैं, यदि किसी भी नेगेटिव एनर्जी जो या नेगेटिव इम्पैक्ट किसी भी प्लानट का या किसी भी प्लानट के कंजंक्शन का नेगेटिव इम्पैक्ट है, वो हमारे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने से रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है मैलेफिक इम्पैक्ट, और हम पॉजिटिविटी में, चाहे वो टाइम ख़राब भी हो, बट उसमें हमें वो नेगेटिव टाइम का बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं आता है। तो जो सार है पीछे, जो सत्य है, वो ये है कि आप अपने आप को कैसे पॉजिटिव रखें। एस्ट्रोलॉजी एक मीन्स है जो सजेस्ट करता है कि इन नेगेटिव प्लानट के कंजंक्शन से ये चीज़ें होने वाली हैं, इनके नेगेटिव इम्पैक्ट को ख़त्म करने के लिए ये उपाय हैं। जो लास्ट में सब कुछ बॉयल डाउन होता है वो ये है कि आप अपने आप को पॉजिटिव बनाएं, इतना पॉजिटिव बनाएं कि कोई भी नेगेटिव एनर्जी, कोई भी नेगेटिव प्लानट का कंजंक्शन आपको इम्पैक्ट ना दे पाए। यही जीवन का एक सत्य है। यदि जो इंसान अपने कर्मों से, अपना स्पिरिचुअल रह के, दूसरे का भला करके, नेगेटिव ना सोच के जो एक पॉजिटिव एनर्जी आप ग्रहण कर सकते हो, वो आपको कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट से, चाहे राशि के आपके भाग्य में, लगन कुंडली में, नवमाशा में कोई सा भी दोष हो, चाहे पितृ दोष हो, प्रेत योग हो, पिशाच योग हो, श्रापित दोष हो, गुरु चंडाल योग हो, उनका इम्पैक्ट या तो बहुत मिनिमाइज हो जाता है या फिर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। ये एक बेस लाइन है जो हमें समझने की ज़रूरत है। राशिफल, डिफरेंट राशिफल डिफरेंट एस्ट्रोलॉजर द्वारा बताए हुए डिफरेंट तरीके से कैलकुलेट हो सकते हैं, उनमें थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है उनके based on their understanding of the astrology. आपके अपने कर्मास के हिसाब से वो काफ़ी कुछ डिफर कर सकते हैं। चलिए इसके बाद बात करते हैं कि नया वित्तीय वर्ष जो शुरू हो चुका है उसका पहला सप्ताह डिफरेंट राशि के डिफरेंट जातकों के लिए कैसा रहेगा। हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के स्वामी शनि, शुभ रत्न है नीलम, शुभ रुद्राक्ष है सातमुखी रुद्राक्ष, शुभ दिशा है पश्चिम की दिशा।
यह सप्ताह इस राशि के जातक यदि अपने कार्य पर ध्यान लगाएंगे तो आय में वृद्धि होने के प्रबल योग हैं। आप अच्छा अपने कार्यस्थल पर अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। वित्तीय मामलों से जुड़े फैसलों को कुछ समय के लिए आप बिल्कुल टाल दें। प्रॉपर्टी लेने के लिए या नई प्रॉपर्टी यदि आप लेना चाह रहे हैं तो ये समय बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। प्रतियोगी परीक्षाओं में छात्रों के लिए समय अनुकूल है। आगे की योजना बनाने के लिए भी समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन में संतोष की कमी दिखाई देगी। जीवन साथी के साथ थोड़ी अनबन हो सकती है। अविवाहितों के लिए भी इस सप्ताह नए रिश्ते आ सकते हैं। परिवार में सभी लोग आपका सहयोग देंगे। आप इस सप्ताह अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ कहीं पे तीर्थ यात्रा पे जाने के लिए प्लान कर सकते हैं या फिर घर में कोई धार्मिक आयोजन यदि आप करना चाहते हैं तो इस वीक में आप कर सकते हैं। मैं महागुरु गौरव आपको आने वाले इस वित्तीय वर्ष के पहले सप्ताह आपके लिए सभी जातकों के लिए अच्छा रहे और आप उन दिनों दिन उन्नति तरक्की करें, इसी शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।